सत श्रीकाल कैसे हैं आप सभी? आप सभी का welcome है Poonam Kaur Recipess में। तो दोस्तों, आज मैं आपके लिए एक ऐसे ख़ास Ladoo की रेसिपी लाई हूँ जो सर्दियों में बहुत ही ज़्यादा पसंद किया जाता है। हेल्दी होने के साथ साथ बहुत ही ज़्यादा टेस्टी भी है और इस Ladoo की खासियत यह है कि सिर्फ ये पाँच मिनट में बनकर तैयार हो जाएगा, वो भी सिर्फ दो चीज़ों से। तो सबसे पहली वाली हमारी जो चीज़ है वो है गुड़। तो यहाँ पर मैंने एक कटोरी गुड़ ले लिया है और साथ ही हमने यहाँ पर ले ली है एक कटोरी रोस्टेड चना दाल, यानी कि भुनी हुई चने की दाल। ये देखिए, दोनों का जो मेज़रमेंट है बिल्कुल बराबर रखेंगे। तो ये दोनों चीज़ें हमारी रेडी हो चुके हैं। चलिए अब इसे बनाना शुरू करते हैं। तो एक कढ़ाई में हम आधा छोटा चम्मच देसी घी डाल देंगे। देसी घी से क्या होता है दोस्तों, इसका जो टेक्सचर है वो काफ़ी अच्छा हो जाता है, जो रूप है ना अच्छा सा शाइनी सा दिखाई देता है। अब जैसे ही घी हल्का सा मेल्ट हो जाएगा, हमने जो गुड़ ले लिया है अब वो गुड़ हम इसमें डाल देंगे। तो ये देखिए, ये सारा गुड़ हमने इसमें डाल दिया। ये जो गुड़ है ना दोस्तों, गाँव वाला स्पेशल गुड़ है, ये गर्म भी काफ़ी अच्छा होता है। साथ ही गुड़ खाने से जो हमारा डाइजेशन सिस्टम है वो भी अच्छा रहता है। तो आप ये वाले Ladoo जो है खाने के बाद कभी भी खाएँगे तो आपके डाइजेशन में भी हेल्प करेंगे, साथ ही बहुत ही ज़्यादा टेस्टी भी होते हैं। तो अब यहाँ पर आपको क्या करना है, गैस का फ्लेम लो टू मीडियम रखना है और इस तरह से बीच-बीच में चलाते हुए इस गुड़ को हमें मेल्ट कर देना है। दोस्तों वैसे ये जो नॉन स्टिकी कढ़ाई है इसमें आप इसे छोड़ भी देंगे तो जल्दी से ये मेल्ट हो जाएगा, चिपकेगा नहीं। पर अगर आप कोई दूसरी कढ़ाई यूज़ कर रहे हैं तो उसमें आप लगातार इसे चलाते रहिएगा ताकि ये चिपके ना। तो ये देखिए, बीच-बीच में हम इसे चलाते हुए मैश करते रहे हैं और फाइनली आप इसका टेक्सचर देख सकते हैं कितना परफेक्टली जो हमारा गुड़ है वो मेल्ट हो चुका है। हमको यहाँ तक इस गुड़ को मेल्ट करना है। दो से तीन मिनट लगेंगे दोस्तों, उससे ज़्यादा नहीं लगेगा। हमारा जो ये गुड़ है मेल्ट होकर रेडी हो जाएगा। यहाँ पर बहुत ही आराम से आप गैस का फ्लेम सबसे पहले बंद कर दें और उसके बाद जो हमने रोस्टेड चना दाल ली है वो अब हम इसमें डाल देंगे और इसे बहुत ही अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, बड़े ही आसानी से। यहाँ पर याद रखें, इस मिक्सचर को आपको टच बिल्कुल भी नहीं करना है, ये बहुत ही ज़्यादा गर्म होता है। तो बस अब हम इसे एक बार अच्छी तरह से इस तरह से मिला देंगे कि जो गुड़ है और चना दाल है आपस में बिल्कुल अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। आपको देखने से ही पता लग रहा है ना, गैस का फ्लेम बंद ही है क्योंकि जो गुड़ होता है ना बहुत ही ज़्यादा गर्म होता है, वो हीट को बहुत जल्दी पकड़ लेता है। तो ये देखिए, अब हम इसे यहाँ पर पाँच मिनट के लिए छोड़ देते हैं ताकि जो है ये रूम टेम्परेचर पे थोड़ा सा आ जाए। आपको इसे बिल्कुल ठंडा भी नहीं करना है, बट इतना हमको नॉर्मल टेम्परेचर पे लाना है कि हम अपने हाथों से इसके Ladoo बना सकें। वैसे दोस्तों आप चाहें तो इसकी चिक्की भी बना सकते हैं, जैसे लाइक कई लोगों को ऐसे फ्लैट वाली पसंद है ना, तो आप ऐसे किसी प्लेट पर सेट कर लें, उसके बाद चाकू से कट लगा लें, जब अच्छी तरह ठंडी हो जाएगी तो फिर इसे बाहर निकाल लें। बट आज हम यहाँ पर इसके Ladoo बना रहे हैं तो हल्का सा जब ये अच्छी तरह से ठंडा हो जाएगा उसके बाद एक चम्मच की हेल्प से थोड़ा सा मिक्सचर इस तरह से लेंगे चम्मच से लेंगे तो क्या होगा, सारे जो Ladoo है ना हमारे बिल्कुल एक ही शेप में बनकर रेडी हो जाएँगे। और इस तरह से ये देखिए, अब हाथों में से लेकर हम इसको थोड़ा सा सेट करेंगे और उसके बाद इसे गोल शेप देंगे। सेम प्रोसीजर हमको सभी मिक्सचर के साथ, सभी लड्डुओं के साथ करना है। ये देखिए दोस्तों, बहुत ही आसान सा प्रोसेस है, पर ये जल्दी से सेट हो जाता है। ये देखिए, इस मिक्सचर आपको पूरा ठंडा नहीं करना, अगर आप पूरा ठंडा करेंगे ना तो ये इसी शेप में सेट हो जाएगा। तो हल्का सा गर्म हो और इतना गर्म हो कि हम हाथों से हैंडल कर पाएँ, उस स्टेज पर ही आप इसके Ladoo बना लें। तो ये देखिए, इस तरह से सभी Ladoo को हम बनाकर तैयार कर लेंगे। पहले हाथों में थोड़ा सा मिक्सचर लेंगे, उसको सेट करेंगे दबाते हुए और फिर अब हम इसे गोल शेप दे देंगे। इसी तरह कर कर हम सभी लड्डुओं को बनाकर तैयार कर लेंगे। दोस्तों, जब ये अच्छी तरह से ठंडे हो जाए ना, आप इन्हें एक दो घंटे के लिए फ़ैन के नीचे रख दें, उसके बाद ये प्रॉपर अपनी शेप में आ जाएँगे। फिर आप इन्हें महीनों किसी भी एयर टाइट कंटेनर में रखकर स्टोर कर सकते हैं। ये बहुत ही ज़्यादा हेल्दी हैं, टेस्टी हैं। इन सर्दियों में आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको बेहद पसंद आएंगे। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर दें।